Knock knock. Hey there, क्या आप एक एक्टिव testbook पास यूजर हैं? अगर हाँ, तो आप हमारे लॉयल दोस्तों में से आते हैं और ऐसे लॉयल दोस्तों को testbook करता है सलाम। सिर्फ इतना ही नहीं, आप जैसे लॉयल दोस्तों के लिए testbook supercoaching लेकर आया है एक बहुत बढ़िया ऑफर, जहां पर आपको मिलेगा up to 50% discount on all the super coaching subscriptions. तो अगर आप banking, insurance, SSC, KVS, AAIATC, UGC NET, state PSC, UPSC, GATE, AEJEE, defence जैसी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आज ही जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए। तो इस मौके को अपने हाथ से फिसलने मत दीजिए। आज ही जुड़िए testbook supercoaching के साथ।
Hello everyone, welcome to Testbook super coaching for bank exams. कैसे हो आप सब लोग? जी हाँ, स्टार्ट करेंगे आज का हमारे इस current affairs के सेशन को। अ, जैसे जिस तरीके से हम लोग रेगुलरली सेशन को कवर करते हैं उसी एंगल में इसे कवर करने की हम लोग कोशिश करेंगे। Before going to start the session एक बार मुझे बताइए, I am audible to all? सबको आवाज आ रही है सही तरीके से? एक बार बस कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा आवाज ठीक है। <clears throat> यस, सो हमारे दोस्त का आज बर्थडे है, सो वेद प्रकाश पटेल साहब, हैप्पी बर्थडे टू यू। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको आ, आपके जन्म दिवस की, और आपकी सारी इच्छाएं इस साल में पूरी हो जाए, यही शुभकामनाएं हम लोग आपको देते हैं। Yes, so we'll start with the session. So today we are celebrating a day and the day is called as World Consumer Rights Day. इस डे को हम लोग आज ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो इसके अराउंड बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। So every year 15th of March we are celebrating this day called as a World Consumer Rights Day. इस बार का थीम देखिए, empowering consumers through clean energy transition, ये इस बार का थीम रखा गया है। तो इस थीम के अराउंड भी क्वेश्चंस आपके लिए बन सकते हैं। Now empowering consumers, ये कॉमन होता है हर थीम के लिए। किसके थ्रू एम्पावर करना है, तो इस बार रखा गया है क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन, इसके थ्रू हमें एम्पावर करना है। Now will talk about India. India की बात करते हैं। इंडिया में हम लोग national consumers day twenty fourth of December को मनाते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके लिए डेफिनेटली बन सकता है, ध्यान रखिएगा। <clears throat> Just one sec. So in India, we are celebrating the National Consumer Day on 24th of December. So this can be the question for you. ये आपके लिए क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखिएगा अच्छे से। Now world level पे 1962 के बाद ये सेलिब्रेशन स्टार्ट हुए। अगर वर्ल्ड लेवल की बात की जाए, uh, 1962 is very very important, ठीक है। तो <clears throat> चले आगे बढ़ते हैं। नाउ एक पॉइंट है जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना है कि ये सेलिब्रेशन वर्ल्ड लेवल पे करता कौन है, एक बार उनके बारे में जान लेते हैं। सो कंज्यूमर्स इंटरनेशनल नाम की एक अथॉरिटी है और इस अथॉरिटी के द्वारा ये सेलिब्रेशंस किए जाते हैं। 1960 में, 1960 में इस अथॉरिटी को बनाया गया और 1962 से ये डे सेलिब्रेट करना शुरू किया। इसका जो हेडक्वार्टर है ये लंदन के अंदर है। सो यूके लंदन से ये अथॉरिटी काम करती है। 1960 में इसे बनाया गया एंड फ्रॉम 1962 के बाद से we started celebrating this fifteenth of March as a world consumer rights day. इस बार के थीम की बात करें तो ये थीम है clean energy transition. So empowering consumers through clean energy transitions, ये इस बार का थीम मेंशन किया गया है। So that's it from this particular news. इतना इनफ रहेगा यहां से। अब स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं हमारे uh, बाकी सेशन की बाकी चीजों के तरफ। दोस्तों आप में से जो नए हैं, पहली बार इन सेशंस को अटेंड कर रहे हैं, तो this is the Telegram channel from where you are going to get the information of coming sessions as well as the PDFs और प्लस कुछ अपडेट्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एक और चीज, एमपी कोऑपरेटिव बैंक की जिनकी एग्जाम्स है उनके लिए जो आज तीन बजे का सेशन है वो सेशन डेडिकेटेड रहेगा एमपी मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स को लेके। सो मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स की जो इंपॉर्टेंट न्यूज है उनके ऊपर हम बात करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आज तीन बजे हमारे यूट्यूब के सेशन के अंदर। तो आप में से जो कोई भी इन एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहा है, आपके, आपके कोई दोस्त हो गए तो जरूर इन्फॉर्म कर दीजिएगा उस सेशन के बारे में। चलो तो अब स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेंगे और क्वेश्चंस के थ्रू कुछ एक दो न्यूज है उन्हें भी हम कवर कर लेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। जी हाँ, with reference to transmission sector in India consider the following statement. Transmission sector, आपको याद होगा कुछ दिनों पहले हमारी बात हुई थी कि इलेक्ट्रिसिटी का शॉर्टेज हो सकता है, तो सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी के लिए या फिर थोड़े ज्यादा अमाउंट के इलेक्ट्रिसिटी के लिए कुछ पोर्टल्स की बात की गई थी। So we talked about that. तो उसी के अराउंड यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने, अरे यार <clears throat> जी हाँ, so statement number one, statement number two, which of the following statement is correct? <clears throat> मुझे बताइए, transmission sector in India power ministry की बात होगी, new and renewable energy ministry यहां पे काम करेगी क्या? नहीं करेगी ना, भले मिनिस्टर एक ही पर्सन हो गए, बट that doesn't mean कि ट्रांसमिशन, इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट करना है उसका और न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी का रिलेशनशिप बनता है, नहीं बनता है। पावर मिनिस्ट्री यहां पे काम करेगी, तो ये पॉइंट गलत है। मैंने जब आपको पढ़ाया था, जब मैंने आपको न्यूज बताई थी, तब भी हमने आर के सिंह साहब के पावर मिनिस्ट्री के एंगल में डिस्कशन किया था। तो आपसे मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है कि जब आप किसी न्यूज को पढ़ते हो, जब आप किसी क्वेश्चन को पढ़ते हो, तो थोड़ा ध्यान दो, थोड़ा ध्यान दीजिए अच्छे से। हमेशा answer all of the above या बोथ नहीं रहेगा और कभी-कभी एग्जामिनर छोटा सा चेंज करता है और वो चेंज हमारे लिए निगेटिव मार्क्स का सबब बन सकता है, तो थोड़ा सा वहां ध्यान दीजिएगा, ठीक है। India is the third largest producer and consumer of the electricity in the world. ये तो आ, इसमें तो कोई गलती नहीं है। यूएसए, चाइना, इंडिया, सो ये टॉप थ्री कंट्रीज मानी जाती है। So yes, second point is absolutely right, first point is wrong because power ministry की बात की जाएगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। Doha political declaration is related to which of the following? ये न्यूज में चल रहा है, इंटरनेशनल न्यूज का ये पार्ट है, तो ये क्वेश्चन के साथ हम न्यूज भी कवर कर लेंगे। अगर आप में से कोई जानता है दोहा पॉलिटिकल डिक्लेरेशन किसके बारे में है, चार ऑप्शंस आपके पास है। To put least developed countries back on track to achieve sustainable development goal, to restart diplomatic relations with the neighboring Saudi Arabia, to facilitate the withdrawal of US-led NATO forces from Afghanistan, none of the above. ये तो आ, हो चुका है, this is already happened, तो इसका कोई सेंस ही नहीं बनता। और अफगानिस्तान को लेके इंडिया में रिसेंटली एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई थी सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ। मैंने आपको एक और न्यूज कल टेलीग्राम में शेयर की कि आईआईएम कोझिकोडे के अंदर कुछ तालिबानी डेलीगेशंस को ट्रेनिंग दी जा रही है, अच्छी ट्रेनिंग दी जा रही है। आईआईएम कोझिकोड ट्रेनिंग देगा तो भाई अच्छी ही ट्रेनिंग देगा। सो तालिबानियों को कुछ गवर्नेंस के एंगल में, मैनेजमेंट के एंगल में ट्रेनिंग दी जा रही है। और प्लस सेंट्रल एशियन कंट्रीज का इंडिया के साथ एक मीटिंग हुआ जो अफगानिस्तान के बेटरमेंट के लिए डिस्कस किया गया। और plus twenty thousand tons wheat, not rice, wheat हम अफगानिस्तान को सेंड कर रहे हैं। तो ये न्यूज अफगानिस्तान को लेके है। इसका जो आंसर है, इसका आंसर है first, Doha political declaration is for least developed countries, इसके एंगल में। चलो ध्यान दीजिएगा, आ, ये दोहा में ऑर्गेनाइज किया गया, कतार की, कतार का कैपिटल है। सो यहां पे लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज जो है उनके एंगल में ये डिस्कशन हुआ। अब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज कौन सी कौन सी है मैं आपको बताऊंगा, आप उसकी चिंता मत कीजिए। पर उसके पहले ध्यान दो, सिक्स की फोकस एरियाज, क्या क्या फोकस एरियाज है इस डिस्कशन के। Eradication of poverty, science and technology uh, to fight the vulnerabilities, then climate change, environmental degradation and COVID nineteen का रिकवरी, इसके पॉइंट मेंशन किए गए। तो इन छह पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन हुआ। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ये मेजर फोकस था लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की, यहां पे बात हो रही है। अब ध्यान दीजिए, आपके साथ एक डॉक्यूमेंट शेयर कर रहा हूं जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा।
आ, जी हाँ, this is from United Nation, UNCTAD United Nation का यह, अ, डॉक्यूमेंट है। देखिए UN list of least developed countries, अब इसमें कितनी कंट्रीज आती है, तो 46 कंट्रीज आती है। So currently 46 countries are called as least developed countries according to United Nation. अब देखिए ये वो कंट्रीज है जिनको लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज कहा जाता है। इंडिया का नेबरिंग बांग्लादेश भी है, नेपाल भी है, भूटान भी है, सार्क वाला अफगानिस्तान भी है, यहाँ पे बिम्स्टेक वाला म्यांमार भी है, और प्लस बाकी आपको अफ्रीकन कंट्रीज मेजॉरिटी में यहाँ दिख जाएगी। देन इसके अलावा कैरेबियन कंट्री भी यहाँ पे आती है। तो टोटल 46 कंट्रीज है जिनकी यहाँ पे बात हो रही है। तो देखिए अफ्रीका, एशिया, कैरेबियन, पैसिफिक, ये लिस्ट भी यहाँ पे मेंशन की गई है। So these are the least developed countries. इसका बेसिस क्या है लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का? ह्यूमन इंडेक्स की बात यहाँ पे की जाती है, इकोनॉमिक एनवायरमेंटल इंडाइसेस यहाँ पे चेक किए जाते हैं, और जिनके भरोसे है ये लीस्ट डेवलप्ड कंट्री। तो एक तो सबसे पहले उनका, अ, जीडीपी चेक होगा, उसके बाद उनके ह्यूमन इंडाइसेस मींस एजुकेशन कैसा है, हेल्थ कैसा है, देन उसके बाद क्या-क्या वल्नरेबिलिटीज है economic as well as environment, ये भी चेक होगा, और उसके भरोसे इनको लीस्ट डेवलप्ड कंट्री कहा जाएगा। इंडिया डेवलपिंग कैटेगरी के अंदर आता है अकॉर्डिंग टू यूएनसीटीएडी, और ये लीस्ट डेवलप्ड कंट्री। तो इन्हीं कंट्रीज को लेके ये ऑर्गेनाइज किया गया था, तो उसी के अराउंड ये न्यूज है। सोचा कि ये आपके साथ क्वेश्चन के थ्रू ही डिस्कस करें तो आपके लिए बेटर रहेगा। अगेन याद रखिए कॉन्फ्रेंस कहां पे हुई, दोहा कतार के अंदर कॉन्फ्रेंस हुई। दूसरा, <clears throat> इस कॉन्फ्रेंस में टोटल कितनी कंट्रीज है, 46 कंट्रीज है, और यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एक मेजर फोकस है। पर यहाँ पे 6 पिलर्स के ऊपर बात हुई और वो 6 पिलर्स मैंने यहाँ पे आपके सामने मेंशन किए। Poverty, science and technology, climate change, environmental degradation and COVID nineteen. दूसरा, हमने ये सी वाले पॉइंट के ऊपर भी बात की कि अफगानिस्तान को लेके इंडिया में सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ मीटिंग हुआ। India sending wheat to Afghanistan twenty, uh, uh, yes, thousand met, uh, million ton, uh, की हमने बात की थी। उसके बाद, uh, तालिबान के जो कुछ डेलीगेशन है उनको आईआईएम कोझिकोड के अंदर ट्रेनिंग के लिए भी इंडिया में, अ, लाया गया। सो दीज आर मेन पॉइंट्स जिसके ऊपर एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, ये भी एक न्यूज ही है, हम इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे और बड़ा सिंपल सा है। India's first behavioral lab is approved to be set up in which of the following state? <clears throat> यूएस अफगानिस्तान से कब का विड्रॉ कर चुका है, आ, वो बस ऐसे ही मेंशन कर दिया, there is no relation with that news, just it is mention like that. <clears throat> उसके बाद ही तो तालिबान आया है अफगानिस्तान के अंदर। India's first behavioural lab is in Rajasthan, Jaipur. यहां पे बात की जाएगी I am, sorry, Udaipur, I am Udaipur यहां पे। सो आई एम उदयपुर के अंदर uh, इसे क्रिएट किया गया है। Very sorry for the goof off. So I am Udaipur की बात करेंगे। अब ध्यान दीजिए, ये बिहेवियरल लैब क्या कंसेप्ट है के so I am Udaipur is involve. यहां पे कंसेप्ट है कि human behaviour will be studied. Human behaviour कैसे होता है उसके बारे में स्टडी किया जाएगा with the innovative technology, ultra modern software and the hardwares. So by using science and technology, human behavior को अंडरस्टैंड करने की कोशिश की जाएगी। बड़ा कॉम्प्लेक्स ह्यूमन बिहेवियर होता है कि काम की चीजें छोड़ के बकवास बातों में ज्यादा ज्यादा इंटरेस्ट होता है। तो ये इंटरेस्ट क्यों आता है, शायद इसका आंसर मिल जाए तो अच्छा हो जाएगा। पढ़ाई करने के लिए जो चाहिए वो छोड़ के बाकी सब करने की इच्छा जब होती है तो उम्मीद करते कि I am Udaipur के रिसर्चर्स फैकल्टीज इसका भी आंसर हमें दे दे। So that's the point, human behaviour, that's our first behavioural lab in Rajasthan के with the help of I M Udaipur, the lab will be in Jaipur. चलो इसका आंसर कर दीजिएगा। <clears throat> इंडियाज आर्म इंपोर्ट ड्यूरिंग, कल हमने इसके बारे में डिस्कस किया था, SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI का डेटा कल हमने डिस्कस किया था, तो उसी डेटा के ऊपर ये क्वेश्चन आपके सामने है। चलो आंसर कर दीजिएगा कि what can be the answer of this, इसका आंसर क्या रहेगा। <clears throat> या answer of this question is neither one nor two. <clears throat> India accounts 11% of the world's uh, share of uh, arm import, 11%, not the 20%, 11% import हम लोग करते हैं। फ्रांस नहीं है यहाँ पे, रशिया है, वो पॉइंट आपका एकदम सही रहा। तो अब ध्यान दीजिएगा, so India accounted for 11% share of the total global arm import from 18 to 22। The highest importer is Russia, 45% Russia से आ रहा है। सेकंड नंबर पे फ्रांस आता है कि यूएसए, इजराइल की बात करेंगे, यहां से भी इंडिया को काफी सारे वेपन्स मिलते हैं। So India accounted 11% of this. Stockholm International Peace Research Institute SIPRI के द्वारा ये डेटा प्रेजेंट किया गया। तो वर्ल्ड के बिगेस्ट आर्म इंपोर्टर्स में इंडिया टॉप में है। Saudi Arabia, Qatar, Australia, China, इन कंट्रीज की यहां पे बात की जाती है।
सो ये कुछ क्वेश्चंस थे, इसमें से दो न्यूज हमने यहाँ पे कवर की हुई और दो पॉइंट ऑलरेडी हम पहले डिस्कस कर चुके थे। दोस्तों लॉयल्टी सेल आपके लिए चल रहा है, दो दिन के लिए ये ऑफर वैलिड रहेगी, आज और कल के लिए। ध्यान रखिएगा 50% off on all. So discount claim करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक पे जा सकते हो और, अ, डिस्काउंट को क्लेम करते वक्त आप अगर ये कोड यूज करते हो तो आपके लिए और बेनिफिशियल बन सकता है और भी बेनिफिट्स यहाँ पे प्रोवाइड मिल जाएंगे। So you can use the code called as a Pushpak is the name of the code. चलो अब न्यूज की तरफ जाते हैं। <clears throat> आज न्यूज, अ, थोड़ा सा डिफरेंट वे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ऑब्वियसली न्यूज़पेपर और बाकी सबका हम यहाँ पे मिक्सचर रहेगा, बट आज की न्यूज थोड़ा सा डिफरेंट वे है। बस याद रखिएगा कि आज के न्यूज में लिंकेज बहुत ज्यादा मैटर करेंगे, तो मैं आपको बहुत सारे ढेर सारे क्वेश्चंस पूछने वाला हूं जिसके आंसर्स आपको चैट के अंदर देने हैं। So be ready for that, ठीक है। तो पहला news is from SCO, Shanghai Cooperation Organisation. मैंने आपको बताया था कि एससीओ का प्रेसिडेंसी इस साल इंडिया के पास है। सितंबर 2022 से लेके 2023 सितंबर तक प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, तो इसलिए बहुत सारी मीटिंग इंडिया के अंदर हो रही है। जैसे रिसेंटली हमने चीफ जस्टिस की भी मीटिंग देखी थी एससीओ की। टूरिज्म का एससीओ का मीटिंग काशी में ऑर्गेनाइज किया जाएगा, यह भी एक न्यूज चल रही है, ध्यान रखना। टूरिज्म एससीओ का meeting will be in Kashi. Then Buddhist heritage का, उसके ऊपर भी हमारा बात हुआ था, वो भी एससीओ ऑर्गेनाइज कर रही है। जल्दी से मुझे बताइए एससीओ के अंदर कितनी मेंबर कंट्रीज आती है, how many member countries in SCO, SCO का हेडक्वार्टर कहां पे है और एससीओ कब बना। अब ध्यान दीजिए, SCO members agree, agree to jointly develop emerging fuel works. अब ये क्या न्यूज है, ध्यान दीजिएगा कि आप, आ, आंसर अगर आपका हो जाए या फिर आप बाद में भी आंसर कर सकते हैं, पहले मेरी बात को सुन लीजिएगा। SCO members agree to jointly develop emerging fuel. Emerging fuel का मतलब क्या है, हम कई बार डिस्कस करते हैं अलग-अलग चीजों के ऊपर। जैसे फॉर एग्जांपल आपको याद होगा हाइड्रोजन एनर्जी की बात होती है, कभी हम लोग बात करते हैं अमोनिया को, कभी हम लोग बायोफ्यूल की बात करते हैं। So green hydrogen, green ammonia, biofuel, you remember. तो इसे नाम दिया गया emerging fuel. So emerging fuel को लेके एससीओ कंट्रीज साथ में काम करना चाहती है। क्वेश्चन बन सकता है और बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है, बिकॉज मोदी साहब लाइफ इस कंसेप्ट की कई बार बात करते हैं। लाइफ, एल आई एफ ई, क्या लाइफ का फुल फॉर्म आप बता सकते हो? जल्दी से कमेंट सेक्शन में लाइफ का फुल फॉर्म बता दीजिएगा। सो, मोदी साहब बहुत बार लाइफ इस कंसेप्ट की बात करते हैं और उस कंसेप्ट को अगर पूरा करना है तो हमें इमर्जिंग फ्यूल का यूज करना बहुत जरूरी है। हमें इस नए टाइप के फ्यूल को एफिशिएंटली यूज करना बहुत जरूरी है। सो हाइड्रोजन एनर्जी, अमोनिया या फिर बायोफ्यूल्स। और इसी के लिए एससीओ की नौ नौ मेंबर्स, नौ के नौ मेंबर्स, ईरान ये रिसेंटली इंक्लूड हुआ, हमने लास्ट टाइम बात की थी। तो 2001 में एससीओ बना, ईरान नया मेंबर है, तो नौ मेंबर्स का ये जो ग्रुप है जिसका हेडक्वार्टर बीजिंग के अंदर है, जिनका ये डिस्कशन इंडिया के अंदर हुआ। So obviously questions can be asked around that. So यहाँ पे मेंबर्स के नाम मेंशन किए गए, 2001 में इस कंसेप्ट को क्रिएट किया गया। 2017 में इंडिया पाकिस्तान जुड़ा हुआ है और ईरान को last year in principle approval मिल गया to become the part of Shanghai Cooperation Organisation. Lifestyle for environment, ये लाइफ का फुल फॉर्म है जो मोदी साहब के द्वारा दिया गया और जिसके भरोसे हम काम करते हैं। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन कि इमर्जिंग फ्यूल को लेके रिसेंटली किस ग्रुप के अंदर डिस्कशन हुए या फिर आ, बातचीत हुई, कोलैबोरेशंस हुए, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इनका चीफ जस्टिस का मीटिंग, इनका बुद्धिस्ट हेरिटेज का मीटिंग, इनका टूरिज्म का meeting will be in Kashi, याद रखिए, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> चलो अब एक और बड़ी न्यूज, ये news actually over the period develop होने वाली है, अभी हम उसका बेस देख रहे हैं। शायद अभी अभी के इस सिचुएशन में इस न्यूज के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, बट आने वाले समय में जरूर आएगा। So India European Union Trade Council's first ministerial meet by June. Now Ursula von der Leyen, ये यूरोपियन यूनियन की हेड है, 27 कंट्रीज यूरोपियन यूनियन के अंदर आती है, ब्रुसेल्स में यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर है। ओके, नाउ अब ध्यान दीजिए, मोदी साहब और उर्सुला वैंडर लीन के बीच में आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो। अब इस फोटो के पीछे क्या बैकग्राउंड है, <clears throat> ध्यान देना अच्छे से। ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल, मैं यहां पे लिख देता हूं टी टी सी। ओके, यहां पे क्वेश्चन बनेगा दोस्तों आपके लिए टी टी सी कि recently TTC was in news between India and European Union, what's the full form of TTC? So trade technology union, sorry trade technology council. तो इन दोनों के बीच में टीटीसी क्रिएट हुआ और जिसका पहला मीटिंग जून मंथ में होने वाला है। ये क्यों क्यों है, फॉर व्हाट पर्पस? हमें यूरोपियन यूनियन के साथ भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे काम करना है, उनके साथ भी हमें एफटीए साइन करना है, तो उसके लिए ये काउंसिल का मीटिंग है जिसको ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल ये नाम दिया गया। तो यहाँ पे क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में आएगा। ओके, सो याद रखना, बहुत जरूरी न्यूज है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है और क्वेश्चंस कई सारे यहाँ पे बन सकते हैं, शायद अभी ना बने पर आने वाले समय में जरूर इसके ऊपर क्वेश्चन बनेंगे। So Ursula von der Leyen, she is the head of European Union. She was in India और मोदी साहब के साथ उनकी बातचीत भी हुई थी लास्ट टाइम। अब ध्यान दीजिए, <clears throat> यहाँ पे 27 कंट्रीज आती है यूरोपियन यूनियन के अंदर। सो 27 कंट्रीज का यहाँ पे लिस्ट है पूरा का पूरा। Okay, Austria, Belgium, by the way Brussels के अंदर हेडक्वार्टर भी है इनका।
Bulgaria, Croatia, Cyprus, Czechia, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Latvia. तो आपको समझ में आ गया होगा किन कंट्रीज की बात कर रहा हूं। सो 27 countries under this particular group. एक और चीज, एक और चीज ध्यान दीजिए, जी ट्वेंटी की बात करते हैं। G twenty, India is the president of G twenty. तो जी ट्वेंटी के अंदर 19 कंट्रीज आती है और ये ग्रुप आता है, मिलके जी ट्वेंटी बनता है। तो याद रखना, कई सारे लोग जानते नहीं है। आ, किसी ने मुझे उस दिन आंसर राइटिंग में आंसर, एक, एक बैच के हमारे स्टूडेंट है, उन्होंने आंसर राइटिंग में आंसर लिखा, बड़े अच्छे स्टूडेंट है, बहुत आ, समझदार, जानकार और बिल्कुल सिलेक्ट हो सकते हैं ऐसे स्टूडेंट है, पर गलती से उनसे वो लिखा गया कि G twenty consist of twenty countries. Wrong हो जाएगा ना, सडनली रॉन्ग हो जाएगा। तो लिखते वक्त सही तरीके से लिखिएगा कि 19 कंट्रीज एंड वन ग्रुप। आप ऐसा लिख सकते हो 20 इकोनॉमीज आप लिख सकते हो, बिकॉज यूरोपियन यूनियन एक इकोनॉमी के तरह वर्क करता है, तो आप 20 इकोनॉमीज लिख सकते हो। बट अगर आप कंट्रीज लिखोगे तो 19 कंट्रीज और एक ग्रुप लिखिएगा। ये छोटी छोटी गलतियां आपके मार्क्स कम कर सकती है, तो यहां पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। तो मैंने उनसे भी ये बात कन्वे की थी, आपको भी बताना चाहूंगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो, तो ये हो गया हमारा एक न्यूज यूरोपियन यूनियन को लेके। So we talked about SCO, जहां पे इमर्जिंग फ्यूल की बात हो रही है। We talked about European Union, जिसके साथ ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल हम क्रिएट कर रहे हैं, जिसका पहला मीटिंग जून में होगा। अब तीसरा न्यूज, तीसरा न्यूज इंडिया से रिलेट नहीं करता, पर इंडिया के दोस्तों से रिलेट करता है। और यहां पे तीन कंट्रीज है, Australia, USA and UK. Now US के अंदर, यूएस के अंदर एक इनका मीटिंग हुआ और इस मीटिंग का नाम ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी बहुत चर्चाएं चल रही है पूरे दुनिया में, और इसका नाम है, यहां लिख देते हैं आपके लिए बेटर रहेगा, <clears throat> A sorry A U K U S, A U K U S is the name of the group, Australia, UK and USA. So A U K U S, Australia, UK and USA इनका ग्रुप है। अब ये मीटिंग इनकी यूएस के अंदर हुई। यूएस के अंदर मीटिंग का पर्पस था न्यूक्लियर सबमरीन। तो ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन प्रोवाइड की जा रही है और यूएसए और यूके ये न्यूक्लियर सबमरीन ऑस्ट्रेलिया को प्रोवाइड कर रहा है। चाइना, यहां पे देखिए लिखा भी है यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, ओजेड का मतलब Australia, leaders unveil nuclear submarine deal to counter China. तो चाइना को काउंटर करने के लिए इस न्यूक्लियर सबमरीन की बात हो रही है। इंडिया डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है, पर यहां पे दो कंट्रीज ऐसी है जिनके साथ हमारी क्वाड नाम से एक्सरसाइज मीटिंग भी होती है, यूएसए एंड ऑस्ट्रेलिया। यूके और इंडिया के रिलेशन तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के लेवल तक के है, तो अलग ही बातचीत वहां पे है। सो याद रखिए क्वेश्चंस डेफिनेटली आएंगे। अगेन This is Australia. Okay, तो ये ऐसा लिखने का तरीका है। जो क्रिकेटर क्रिकेट के फैन होंगे वो जानते होंगे अच्छे से, शायद बाकी लोग ना जानते हो। So Anthony Albanese, Joe Biden and Rishi Sunak, इनके बीच में ये मीटिंग हुआ। The meeting was in San Diego. San Diego is in USA, California के अंदर ये आता है। That's it, that's for us, हमारी एग्जाम के लिए। नाउ नेक्स्ट न्यूज, ये जो न्यूज है थोड़ा सा लेट डिस्कस कर रहा हूं। एक्चुअली ये न्यूज मैंने कल या कल के अंदर ही डिस्कस कर लेनी चाहिए थी, बट कोई बात नहीं, आज डिस्कस कर लेते हैं। India France conduct the maritime partnership exercise MPX in Arabian Sea. अब ध्यान दो, अच्छे से ध्यान दीजिएगा। इंडिया फ्रांस का वरुणा नाम का एक्सरसाइज होता है। इंडिया फ्रांस का Varuna is for navy, okay. India France air force exercise called as a Garuda. India France military exercise called as a Fringex, जो रिसेंटली कंडक्ट किया गया। ये जो एक्सरसाइज है एमपीएक्स, ये एक्स्ट्रा एक्सरसाइज है, extra called as a maritime partnership exercise. अब ध्यान दीजिए, ये एमपीएक्स हम किसी भी कंट्री के साथ कंडक्ट कर सकते हैं। MPX can be conducted with Indonesia, can be conducted with Bangladesh, can be with USA, can be with UK. So maritime partnership exercise, ये आप, ये जनरल नेम है, ये जेनेरिक नेम है, ये कॉमन नेम है। स्पेसिफिक नेम में क्या आएगा? वरुणा, जो हमने लास्ट टाइम कंडक्ट किया था। तो अभी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि recently MPX was conducted with which of the following country. Answer question उल्टा नहीं आएगा कि इंडिया फ्रांस के एक्सरसाइज का नाम बताइए नेवी के, तो आंसर हमेशा वरुणा रहेगा। रिसेंटली एमपीएक्स किसके साथ कंडक्ट किया गया? तो with the France we conducted MPX exercise conduct की गई अरेबियन सी के अंदर। यहां पे ध्यान दीजिएगा, <clears throat> आ, हमारा आईएनएस सह्याद्री यहां पे पार्टिसिपेट किया इस एक्सरसाइज के अंदर, और उनकी दो शिप्स जो इंडिया आई हुई थी, इनकी दो शिप्स जो नेविगेशन के लिए पूरे वर्ल्ड में घूम रही है, उन्हीं के साथ हमने अरेबियन सी में ये एक्सरसाइज कंडक्ट किया। एक और एक्सरसाइज हमने कल के लेक्चर के अंदर कवर की थी, आपको याद होगा, आ, ये so La Perouse is the name of the exercise. ये मल्टीलैटरल एक्सरसाइज है, ये फ्रांस कंडक्ट कर रही है इंडियन ओशन में। तो ये एक्सरसाइज अलग है, ये मल्टीलैटरल है। यहाँ पे India, France, Japan, USA, Australia, आ, ये सारी कंट्रीज, यूके यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रही है, और फ्रांस यहाँ पे भी आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस ज्योति। तो अब ध्यान दीजिएगा, आईएनएस सह्याद्री यहां पे भी है और आईएनएस सह्याद्री यहां पे भी रहेगी, और साथ में INS Jyoti. So India, France, MPX recently conducted, Fringex was recently conducted, Fringex was a military exercise. Then uh, Varuna, Garuda की हमारी बात हो गई, and then uh, we talked about the multilateral exercise named as La Perouse, जिसके ऊपर कल के लेक्चर में हमारा डिस्कशन हुआ था। ठीक है यार, जल्दी से मुझे ना फ्रांस के <clears throat> प्रेसिडेंट साहब का नाम बता दीजिए कि कौन है और कौन सा करेंसी यूज होता है इस कंट्री के अंदर, यह भी बता दीजिए। इंडिया फ्रांस बहुत अच्छे रिलेशनशिप है। सेकंड लार्जेस्ट वेपन हम इनसे खरीदते हैं आफ्टर रशिया, ये थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस कर लिया। इंटरनेशनल सोलर अलायंस ये जो हमने क्रिएट किया हुआ है, जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है, वो हमने फ्रांस के साथ मिलके बनाया, तो फ्रांस का बहुत बड़ा योगदान रहा इसे बनाने के लिए। और इमैनुअल मैक्रॉन साहब की बात करेंगे जो फिलहाल इस कंट्री के हेड है, इंचार्ज है। एंड, uh, <clears throat> जी हाँ, euro is a currency use in this country. Yes, absolutely right. Magic wand, magic wand नाम का एक कंसेप्ट लॉन्च किया गया गूगल के द्वारा। गूगल, अ, फिलहाल एआई को लेके बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया। चैट जीपीटी ने जो गूगल की वाट लगाई है, उसके बाद गूगल थोड़ा सा बावरा सा हो गया है। एंड लास्ट टाइम एक एआई चैटबॉट लाया था, कोई बताएगा मुझे तो कौन सा एआई चैटबॉट है जो लास्ट टाइम गूगल ने अनाउंस किया? Chat GPT belongs to Microsoft, chat GPT Microsoft को बिलोंग करता है। गूगल का क्या है नाम बता दीजिए। अब गूगल ने दूसरा एआई लॉन्च किया और उनके नए एआई का नाम है magic wand. Magic wand for email docs. तो गूगल के मेल्स, गूगल के डॉक्यूमेंट्स होते हैं, गूगल के अलग-अलग फाइल्स होती है, उसके लिए मैजिक वैंड नाम का एआई लाया। इस एआई की मदद से आप अपने डॉक्स को, अ, सही तरीके से मैनेज कर सकते हो, लिख सकते हो। ईमेल में भी आपको एक सेफ्टी, सिक्योरिटी और प्लस काफी इजी तरीके से आपके लिए बन जाएगा। तो, अ, जी हाँ, बार्ड की बात करते हैं, absolutely. So Bard is the name of the concept और name of the AI concept created, AI chatbot. वो एआई का चैटबॉट था क्रिएटेड बाय गूगल। ठीक है, पहला पॉइंट आपने सही किया। अब दूसरा, ये एक और नया एआई है गूगल का, magic wand is the name given to it. ये क्या करेगा, ये ईमेल्स या गूगल के डॉक, आप, आप नॉर्मली जैसे यूट्यूब आप ओपन करते हो तो वहां पे ना वो, अ, एक उनका, अ, वहां पे एक, अ, आपको साइन दिखेगा, वहां पे आपको गूगल के सारे अलग-अलग, अ, प्रोडक्ट्स के नाम दिख जाएंगे। सो उन प्रोडक्ट्स को सही तरीके से मैनेज करने के लिए इस कॉन्सेप्ट को क्रिएट किया गया बाय दी गूगल। नाउ अब मुझे बताइए गूगल के हेड कौन है? Who is the head of Google? Chat GPT Microsoft create किए, Bard and magic wand is created by the Google. So जल्दी से गूगल के जो हेड है, इंचार्ज है, उनका नाम कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, देखते कितने लोग आंसर करेंगे। अ, 1998 में इस, अ, कंपनी को क्रिएट किया गया। अल्फाबेट इंक, अल्फाबेट इंक ये मदर कंपनी है गूगल की। तो गूगल के अंदर जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं वो सारी चीजें अल्फाबेट इंक इस मदर कंपनी के अंदर काम करती है। सो अल्फाबेट इंडस्ट्रीज, इंक का मतलब इंडस्ट्रीज है। सो अल्फाबेट इंक के अंदर ये सारी कंपनियां काम करती है, नाम याद रखना। तो जी हाँ, आ, <clears throat> सुंदर पिचाई साहब की बात करेंगे, एब्सोल्युटली राइट, बहुत खूब। काफी लोग जानते नहीं है अल्फाबेट इंक के बारे में, तो मैं आपको वापस बताना चाहता हूं, हमारे दोस्त ने बहुत अच्छा पॉइंट मेंशन किया। जैसे टाटा इंडस्ट्रीज, तो टाटा के अंदर तनिष्क भी आता है, स्टारबक्स भी आता है, जैगवार लैंड रोवर भी आता है, टाटा इंडिका भी आती है, टाटा का अपना आ, आ, खुद का <clears throat> they have these steel plants भी है उनके, so they have many industries. तो टाटा ट्रस्ट और Tata industries is a name जिसके अंदर बहुत सारे ब्रांड है। वैसे ही Alphabet Inc is the name of the industry, main name, और जिसके अंदर ये बाकी सारी इंस्टीट्यूशंस काम करती है, ध्यान रखिएगा। चलो एक बड़ी न्यूज है, the University of Pennsylvania institutes hold symposium on India's future trajectories. Now University of Pennsylvania, it is from USA, ये यूएस का यूनिवर्सिटी है। इन्होंने इंडिया में न्यू दिल्ली में एक symposium kind of a conference organise की थी इंडिया के फ्यूचर के बारे में। अब मुझे आंसर कर दीजिए, कौन सी ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज है जिनके कैंपसेस हम लोग इंडिया में ओपन कर रहे हैं, मींस वो लोग इंडिया में ओपन कर रहे हैं गिफ्ट सिटी के अंदर, Gujarat international financial tech city के अंदर दो ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज के कैंपसेस क्रिएट किए जा रहे हैं। दोनों के नाम कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए जल्दी से फटाफट। अब आ, यहां पे बात करेंगे जी हाँ। So University of Pennsylvania Institute of Advance Study of India and Centre for Advance Study of India, इनके द्वारा इस सिंपोजियम को ऑर्गेनाइज किया गया और इस सिंपोजियम का इनॉग्रेशन, इस सिंपोजियम का इनॉग्रेशन जिन्होंने किया उनके ऊपर क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उनका नाम है अमिताभ कांत। अमिताभ कांत हमारे जी ट्वेंटी के शेरपा है। सो अमिताभ कांत साहब के द्वारा इस सिंपोजियम को इनॉग्रेट किया गया और University of Pennsylvania which is from the USA organise this. So हम लास्ट टाइम बात कर रहे थे कि बहुत सारी फॉरेन यूनिवर्सिटीज इंडिया में काम करना चाहती है, इंडिया में अपने कैंपसेस ओपन करना चाहती है। ऑस्ट्रेलिया के दो यूनिवर्सिटीज ने उसकी शुरुआत की जिनके नाम, जी हाँ, Wollongong University and the Deakin University, absolutely right. So Deakin and Wollongong, they decided to open their branches in India. कोई मुझे बताएगा <clears throat> आ, कौन से ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है जो इसमें से एक यूनिवर्सिटी के ब्रांड एंडोसर है? तो उस ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर का नाम और कौन से यूनिवर्सिटी के एंडोसर है वो भी मुझे बता दीजिए, बिकॉज वो भी इंडिया आए थे एंथोनी अल्बनेजी साहब के साथ और इस यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए। एडम गिलक्रिस्ट, जी हाँ, एडम गिलक्रिस्ट साहब विकेट कीपर बैटर, बड़े धुआंधार बल्लेबाज हुआ करते थे और wicket keeper of Australian team, वो वॉलगोंग यूनिवर्सिटी के रिप्रेजेंटेटिव है, वो भी एंथोनी अल्बनेजी साहब के साथ इंडिया आए हुए थे। बहुत बढ़िया। सो यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया कहां पे समझ में आ गया। इसको किसने इनॉग्रेट किया? अमिताभ कांत साहब ने इनॉग्रेट किया। That's it, that will be enough for the exam point of view. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नाउ Uh, ये न्यूज एक्चुअली हम डिस्कस किए थे, बस इस न्यूज में एक नया अपडेट आया है, वो अपडेट की यहां पे बात, जैसे मोबाइल में अपडेट आते हैं वैसे ये न्यूज हम डिस्कस कर चुके हैं, बस इसमें एक नया अपडेट आया हुआ है। अब पहले न्यूज क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे फिश है और फिश को इंजेक्शन दिया जा रहा है, वैक्सीन, वैक्सीन। तो आपको याद होगा हमने फिश वैक्सीन के बारे में न्यूज कवर की थी कि इंडियन गवर्नमेंट फिश वैक्सीन के ऊपर काम कर रहा है। तो उसी न्यूज का एक अपडेट हमारे पास है, ध्यान दीजिए। इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स नाम की एक इंस्टीट्यूट है, partnered with CIFA to develop the fish vaccine. तो लास्ट टाइम गवर्नमेंट ने कहा था कि हम फिश वैक्सीन डेवलप कर रहे हैं, तो उसे डेवलप करने के लिए Indian Immunologicals and Indian Council of Agriculture Research का सीफा, इनके बीच में टाई अप हुआ है। ये दोनों इंस्टीट्यूट्स की जानकारी मैं आपको दूंगा, पर उसके पहले मुझे दो क्वेश्चन के आंसर दीजिएगा। हमारे देश के फिशरीज मिनिस्टर कौन है? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, हमारे देश में फिशरीज के लिए कौन सी योजना है? दोनों क्वेश्चन बहुत इजी है, दोनों क्वेश्चन बिल्कुल इजी है, पर उसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, मैं न्यूज के ऊपर बात करूंगा। नाउ इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड, पहले इस इंस्टीट्यूट की बात कर लेते हैं। ये इंस्टीट्यूट पता है किसने डेवलप किया हुआ है? This institute is developed by National Dairy Development Board. National Dairy Development Board याद है आपको? मिनीश शाह सर ये नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के हेड है। आ, हमारे वर्गीस कुरियन साहब इंडिया के आ, आ, मिल्क रिवॉल्यूशन या व्हाइट रिवॉल्यूशन के जो आ, करता धरता है, उनके द्वारा ये नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड बनाया गया। तो इसी डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के अंडर ये इंस्टीट्यूट काम करती है, इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है, तो इस इंस्टीट्यूट का हेडक्वार्टर हैदराबाद में। NDDB National Dairy Development Board का हेडक्वार्टर आनंद में, गुजरात, गुजरात आनंद में इसका हेडक्वार्टर है। अमूल, अमूल के पास ही इसका हेडक्वार्टर है और ये हैदराबाद से काम करने वाली इंस्टीट्यूट है। ठीक है, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, CIFA, <clears throat> इसका फुल फॉर्म देखिए, Central Institute of Fresh Water Aquaculture, Bhubaneswar के अंदर ये अथॉरिटी काम करती है, वहां पे इनका हेडक्वार्टर है। सो CIFA, Central Institute of Fresh Water Aquaculture, Bhubaneswar, Indian Immunologicals Limited Hyderabad, इनके बीच में एग्रीमेंट हुआ है। एग्रीमेंट क्यों हुआ है? फिश के लिए वैक्सीन्स क्रिएट करनी है। वैक्सीन्स क्यों क्रिएट करनी है, ध्यान दीजिएगा। अब ना फिश की अगर बात की जाए तो सेप्टिसिमिया, हिमोरेजिक सेप्टिसिमिया, ये काफी कॉमन है फिश के अंदर। आ, सेप्टिक, सेप्टिक पता होगा आपको, सेप्टिक की वजह से, जिसकी वजह से इंफेक्शन फैलता है। के हिमोरेजिक का मतलब है ब्लीडिंग होती है, तो इंफेक्शन, ब्लीडिंग, ये प्रॉब्लम फिश में काफी देखने को मिलती है। अगर ऐसी फिश रही तो ऑब्वियसली, अ, हम उसका एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, क्वालिटी खराब हो जाएगी और फिशिंग, फिश का काफी डेथ हो सकती है। तो फॉर that पर्पज ये कॉन्सेप्ट, ये वैक्सीन क्रिएट किया जा रहा है। दो इंस्टीट्यूट्स है, अगेन इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड और दूसरा Indian Council of Agriculture Research का Central Institute of Fresh Water Aquaculture. ये पॉइंट याद रखेगा। बाकी इनफ है यहाँ पे। <clears throat> आ, एक काम करते हैं, आ, just one sec, one sec, okay जी हाँ, आ, एक पॉइंट रह गया। नाइ-, आ, यस, इसे 1982 में क्रिएट किया गया था। This institute was created in 1982। ये एक पॉइंट यहाँ पे याद रखिएगा। आ, एनडीडीबी के अंदर एनडीडीबी बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, जी हाँ, मैंने आपको कुछ क्वेश्चन पूछे थे। <clears throat> पुरुषोत्तम रूपाला सर हमारे, आ, फिशरीज, आ, मिनिस्टर है एंड, आ, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की हम लोग बात करते हैं। क्लियर? मेरे ख्याल से ये इतना पॉइंट क्लियर होगा। सेप्टिसीमिया अगर क्वेश्चन पूछते तो सेप्टिसीमिया की तरफ ध्यान रखिएगा, जो नॉर्मली, आ, हमारे, आ, कंट्री में फिश को होता है। Indian Council of Agriculture Research 1929 में बनाया गया, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर ये अथॉरिटी काम करती है और उसी के द्वारा, आ, यहाँ पे काम किया जाएगा। That's it. <clears throat> चलो नेक-, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, बहुत ज्यादा। नाउ हमारी पार्लियामेंट में हमारे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा या एनवायरमेंट मिनिस्टर साहब के द्वारा एक इंफॉर्मेशन शेयर की गई। India's forest and tree cover has risen to 226 square kilometre in the year 2021। 2021 में इंडिया में फॉरेस्ट कवर कितना बढ़ा, ट्री कवर कितना बढ़ा, इसका इंफॉर्मेशन हमारी एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा दिया गया। Who is the environment minister of India? एक बार उनका नाम बता दीजिए, हमारे देश के एनवायरमेंट मिनिस्टर कौन है। फोटो आपके सामने है, बस आपको नाम बताना है। नाउ पहला क्वेश्चन यही से बनता है कि इंडिया का फॉरेस्ट एंड ट्री कवर ये कितने स्क्वायर किलोमीटर से बड़ा है, 2261 किलोमीटर।
चलो मैं आपको रिपोर्ट दिखाता हूं, ध्यान देना रिपोर्ट का पॉइंट, कुछ पॉइंट्स बहुत ज्यादा जरूरी है एग्जाम के लिए, तो डायरेक्टली रिपोर्ट ओपन करता हूं और वहीं से आपके साथ डिस्कस करता हूं, इफ यू डोंट माइंड। जी हाँ, भूपेंद्र यादव सर, ठीक है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, अब जो आने वाले दो चार मिनट है उसमें आपके कंसंट्रेशन की बहुत जरूरत रहेगी, ध्यान दीजिएगा। अब ये रिपोर्ट हमारे पास है, रिपोर्ट का नाम है Indian state of forest report 2021 का रिपोर्ट है, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, this report is created by Forest Survey of India Dehradun. तो रिपोर्ट किसने क्रिएट किया? फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, इसका हेडक्वार्टर कहां पे? देहरादून। रिपोर्ट का नाम है India state of forest report, India state of forest report, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, uh, ये पॉइंट तो हमने डिस्कस कर लिया कि 2261 स्क्वायर किलोमीटर से ट्री कवर और फॉरेस्ट कवर बढ़ गया। अब ध्यान दीजिएगा, <clears throat> यस, एक पॉइंट मुझे आपके साथ डिस्कस करना था। The point is this, 728.21 crore have been released for the 16 states, okay, and one union territory. तो अगर बात की जाए तो 628.21 crore is released by government of India for states and the union territory so that वो फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज कर सके। ये तीसरा पॉइंट है हमारे लिए, ठीक है। मिनिस्ट्री देख ली, आ, किसने बनाया, रिपोर्ट का नाम क्या है, कितना स्क्वायर किलोमीटर से इंक्रीज हुआ और कितना पैसा रिलीज किया गया। अब एक और पॉइंट आपके साथ डिस्कस करना है, प्लीज यहां पे ध्यान दीजिएगा। <clears throat> Yes, we have the one Yojana called as a Nagar Van Yojana. 2020 में इसको लॉन्च किया गया, नगर वन योजना। ये नगर वन योजना क्या है? जो अर्बन एरियाज होते हैं, जो बड़ी बड़ी सिटीज है, वहां पे किसी एरिया में फॉरेस्ट क्रिएट किया जाए, किसी एरिया में एग्जैक्टली नॉट फॉरेस्ट बट बहुत सारे ट्री प्लांटेशन किया जाए। इंडिया में सबसे पहले Nagar Van Yojana was implemented in the city of Pune, Maharashtra. Maharashtra की बात करेंगे तो पुणे में सबसे पहले नगर वन योजना की शुरुआत की गई। 2020 में ऑफिशियली ये योजना स्टार्ट हुई है हमारे देश के अंदर। अब इसके लिए बजट देखिएगा, नगर वन के लिए 238.64 करोड़ का बजट एलोकेट किया गया है इस नगर वन योजना के लिए। Another point, another budget amount and Nagar Van Yojana. अब ध्यान दीजिए, नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास एक और फंड है और फंड का नाम है कॉम्पेंसेटरी अफॉरेस्टेशन फंड, कैंपा फंड, और 2016 का इसका एक्ट है। So we have the fund called as a CAMPA fund, compensatory afforestation fund, 2016 का इसका एक्ट है।
सो, ये फंड कई बार न्यूज में चलता है, ये फंड कई बार चर्चा में चलता है और कैंपा का फुल फॉर्म पूछते हैं कि what is the full form of CAMPA और कब इसका एक्ट बनाया गया 2016 में। तो ये जो फंड है, इस फंड के अंदर हम अफॉरेस्टेशन करते हैं, मींस फॉरेस्ट अगर डिग्रेड हुआ होगा तो उसे लगाने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ और पॉइंट्स आपके लिए। रिपोर्ट किसने प्रेजेंट किया, रिपोर्ट किसने बनाया, रिपोर्ट का नाम क्या है, कितना आ, पर से या कितने स्क्वायर किलोमीटर से एरिया बड़ा है, then what is the budget allocated, the Nagar Van Yojana, CAMPA fund, Nagar Van Yojana का कितना बजट है। अब ध्यान दो, आपका फेवरेट पार्ट, अभी आपका फेवरेट पार्ट आ रहा है ये, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कौन से स्टेट में है, फेवरेट पार्ट है, स्टूडेंट्स को इसमें बड़ा मजा आता है। सबसे ज्यादा फॉरेस्ट जो है कि वो आता है yes always in the state of Madhya Pradesh, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट है। देन महाराष्ट्र की बात करेंगे, दोनों स्टेट जहां पे फॉरेस्ट पर uh, का एरिया बहुत ज्यादा है, इनके नाम यहां पे मेंशन किए गए हैं, ठीक है। चलो, तो ये दो स्टेट्स हो गए। uh, <clears throat> उसके बाद यूपी का नंबर आपको दिख जाएगा। चलो अब ध्यान दीजिए, अब एक और पॉइंट, एक और पॉइंट जो बहुत मैटर करता है, मैटर ये करता है, ये change in the forest, sorry change in forest cover, change in percentage के, सो परसेंटेज में चेंज कहां पे देखने को मिला, अब ध्यान दीजिएगा अच्छे से। ये है आंध्र प्रदेश 2.2.22। मैं नीचे आता हूं, ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना, यहां पे क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। 3.07 कहां पे है, तेलंगाना। ओके, सो तेलंगाना सबसे ज्यादा चेंज देखने को मिल रहा है, सॉरी 3.86 चंडीगढ़। सो चंडीगढ़, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश सबसे ज्यादा आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो यहां पे क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है कि change percentage with respect to 19 assessment कहां पे चेंज सबसे ज्यादा देखने को मिल रहा है। सो यहां पे आ, हम बात करेंगे आंध्रा, सॉरी तेलंगाना, सॉरी चंडीगढ़, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश, इनका परसेंटेज थोड़ा ज्यादा यहां पे देखने को मिलता है। क्लियर? तो सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर कौन से स्टेट में एंड सबसे ज्यादा चेंज इन परसेंटेज कहां पे देखने को मिला, तो चंडीगढ़, तेलंगाना, आंध्रा, यहां पे सबसे ज्यादा चेंज इन परसेंटेज देखने को मिला। ये भी पॉइंट याद रखेगा। मैंने जानबूझ के आपके साथ ये रिपोर्ट डिस्कस किया और इस रिपोर्ट में थोड़ा सा डिटेल में गया, बिकॉज आपको सबको पता है आज की डेट में एनवायरमेंट कितना जरूरी है, not only for us but अगर गवर्नमेंट के पॉलिसीज की बात करें तो एनवायरमेंट के ऊपर बहुत बात होती है। लाइफ, अभी थोड़ी देर पहले लाइफ के ऊपर हमारा डिस्कशन हुआ, मोदी साहब ने दिया हुआ कॉन्सेप्ट है, तो फॉरेस्ट कवर, ट्री कवर के ऊपर भी क्वेश्चंस बहुत सारे आ सकते हैं। तो जो हमारे एग्जाम के लिए काम का था वो मैंने कवर कर दिया, बाकी चीजें यूपीएससी जैसे एग्जाम के लिए और डिटेल में पढ़नी पड़ेगी, तो थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। <clears throat> चलो, एशियाज लार्जेस्ट tulip garden, कहां पे है, कोई बताएगा मुझे? एशिया का लार्जेस्ट टुलिप गार्डन कौन से आ, स्टेट या यूटी के अंदर आता है? जल्दी से आंसर कर दीजिए, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। ये गार्डन ओपन हो रहा है, ये गार्डन फिलहाल बंद था बिकॉज ऑफ स्नो, अब ये गार्डन ओपन हो रहा है। तो ये गार्डन कब ओपन होगा? तो garden will be open from the nineteenth of March. 19 March से जम्मू कश्मीर के अंदर इस गार्डन को ओपन किया जाएगा। सो टुलिप फ्लावर जो है उस फ्लावर के अराउंड ये गार्डन है, आपको समझ में आ ही गया होगा। इस गार्डन को 2008 में ओपन किया गया था फॉर द फर्स्ट टाइम 2008, और इसे अभी वापस एक बार ओपन किया जाएगा from the nineteenth of March. The name of the garden is called Indira Gandhi tulip garden, जो एशिया का सबसे बड़ा टुलिप गार्डन है जिसे अभी ओपन करेंगे। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का नाम कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। Who is the lieutenant governor of Jammu Kashmir? <clears throat> Yes guys, Manoj Sinha sir की बात करेंगे एब्सोल्युटली। सो ये गार्डन कब बना? 2008। नाम क्या है गार्डन का, ये भी एक पॉइंट याद रखिएगा। Uh, ये it's spread over 1050 canals. Okay, देखिए दाल लेक एंड जबरवान हिल्स इसके बीच में इसे क्रिएट किया गया। बड़ा खूबसूरत है, कभी अगर आप जाते हो तो एनीवेज ये विजिटिंग टूरिस्ट प्लेस है। ना wholesale price eases to 25 month low to 3.85। अब ध्यान दीजिए होलसेल प्राइस इंडेक्स ये नीचे आ गया। At the same time consumer price index 6.44 पे है। Consumer price index is 6.44 and WPI is 3.85। Difference बहुत ज्यादा है, डब्ल्यूपीआई कम हो रहा है, सीपीआई अभी भी बढ़ा ही है। सो, इससे एक बात पता चलती है कि इंडिया में रिटेल लेवल पर होलसेल लेवल पे बहुत डिफरेंस है, बहुत डिफरेंस है। कल आपको याद है फाइनेंशियल समाचार में मैंने आपके साथ एक न्यूज कवर की थी विरल आचार्य सर की, याद होगा आपको जो फाइनेंशियल समाचार के लेक्चर को अटेंड करते होंगे। विरल आचार्य सर ने अपने उस स्टेटमेंट में क्या मेंशन किया था? उन्होंने कहा था कि बिग फाइव, बिग फाइव जो है दे आर इंक्रीजिंग रेट्स, और जिसका खामियाजा ये रिटेल सेक्टर को भुगतना पड़ता है। तो इसका आपके सामने एग्जाम्पल है कि सीपीआई में अभी भी महंगाई है, पर डब्ल्यूपीआई की बात करें तो यहां पे रेट कम हो गए। अब होलसेल प्राइस इंडेक्स, यहां पे नॉर्मली प्रोडक्शन लेवल की वैल्यू, होलसेल की वैल्यू आपको पता चलेगी। सीपीआई के अंदर आपको रिटेल लेवल की वैल्यू पता चलेगी। दूसरा डिफरेंस, दूसरा एक और चीज है कि सीपीआई के दाम ज्यादा क्यों है। देखिए डब्ल्यूपीआई में केवल प्रोडक्ट्स की बात की जाती है, डब्ल्यूपीआई में केवल प्रोडक्ट्स की बात की जाती है। जब सीपीआई की बात करते हैं तो सीपीआई के अंदर हमें सर्विसेज भी देखने को मिलती है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं सर्विसेज के प्राइसेस अभी भी ज्यादा है, बिकॉज अगर केवल प्रोडक्ट्स की बात करें तो डब्ल्यूपीआई में केवल प्रोडक्ट्स कैलकुलेट किए जाते हैं तो उसकी वैल्यू अभी भी कम है।
बट सर्विसेज रिटेल के अंदर आते हैं, सर्विसेज सीपीआई के अंदर आते हैं, तो वो भी ज्यादा होंगे, और जिसकी वजह से सीपीआई अभी भी थ्रेशोल्ड लेवल से ऊपर है। हमारा थ्रेशोल्ड लेवल जो इंडिया के इन्फ्लेशन का थ्रेशोल्ड लेवल है वो, अ, 4% प्लस माइनस 2% का थ्रेशोल्ड लेवल है। मींस 2% से लेकर 6% के बीच में इंडिया का इन्फ्लेशन होना चाहिए, ऐसा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कहती है। But inflation is still above six point six percent, that is 6.44। तो सीपीआई का इन्फ्लेशन बहुत मैटर करता है, बिकॉज उसके भरोसे हम देश के महंगाई को जज करते हैं। तो, अ, अगर ये सीपीआई ज्यादा दिखा तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी फिर मॉनेटरी पॉलिसी में, अ, रेपो रेट और बढ़ा सकती है। तो इसलिए अभी डिस्कशन स्टार्ट हो गए कि ये गैप क्यों बनी हुई है, इस गैप को कम करने के लिए क्या किया जाए, सीपीआई में जो महंगाई बढ़ी हुई है उसके लिए क्या एफर्ट्स लिए जाए, इन सब के ऊपर हम फाइनेंशियल समाचार में डिटेल में बात करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं, ध्यान दीजिए। Wholesale price index is given by WPI, is given by, uh, commerce ministry, commerce ministry WPI देती है। CPI is given by National Statistical Office, ये एनएसओ देती है। So this is given by Economic Advisor Office of Commerce Ministry, WPI, and CPI by the NSO, Ministry of Statistics and Program Implementation. Uh, WPI में केवल गुड्स, केवल प्रोडक्ट्स की वैल्यू कैलकुलेट की जाती है, यहाँ पे गुड्स और सर्विसेज दोनों की वैल्यू कैलकुलेट की जाती है। ये बेस ईयर है एंड सर्विसेज यूज होती है सीपीआई में, दैट्स वाई वहां पे वैल्यूएशन थोड़ा सा अलग दिखाई देगा। आ, इसके रीजंस के ऊपर हम हमारे फाइनेंशियल समाचार के लेक्चर में 2 बजे और डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। चलो <clears throat> मैं आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाएंगे। यार हाँ, ए, एक पॉइंट बस ध्यान रखिएगा, ये जो नंबर्स है ये मंथली बेसिस पे आते हैं। डब्ल्यूपीआई का नंबर हो, सीपीआई का नंबर हो, मंथली बेसिस पे आता है। तो आपको हमेशा के नंबर याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो केवल ऑब्जेक्टिव एंगल में पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको ये नंबर्स याद करने की जरूरत नहीं। जो थोड़ा इंटरव्यू के एंगल में सोच रहे हैं आप ध्यान दीजिएगा नंबर्स की तरफ, बिकॉज जब आप एक्सप्लेनेशन दोगे या अगर आपको आंसर राइटिंग करनी है तो आपको हेल्प मिल सकती है। ऑब्जेक्टिव के एंगल में आपको इतना नंबर्स में खेलने की जरूरत नहीं है। A very very big news, बहुत बड़ी न्यूज है, ध्यान दीजिए। कल हमारे पार्लियामेंट में, कल हमारे पार्लियामेंट में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि हमारी आरबीआई कितने कंट्रीज के साथ रुपी में एग्रीमेंट की हुई है। हमें पता है कि we have the agreement with Russia, we have the agreement with Sri Lanka कि रुपी में ट्रेड हो। आपको याद है वॉस्ट्रो अकाउंट?
याद होगा। तो रशिया को रूपी में ट्रेड करने के लिए रशियन बैंकों ने हमारे बैंकों में अकाउंट ओपन किए रूपी में, तो उसे वॉस्ट्रो अकाउंट कहते हैं। अगर हमारी बैंक्स, अगर हमारी बैंक्स उनके कंट्री में अकाउंट ओपन करती है उनके करेंसी में, तो उसे नॉस्ट्रो कहेंगे। So we have vostro, we have nostro. यहां पे वॉस्ट्रो की बात होगी। वॉस्ट्रो के अंदर आ, अलग दूसरे कंट्रीज की बैंक्स हमारे बैंकों में अकाउंट ओपन करेगी रूपी में, ताकि रूपी में ट्रेड हो सके। अब यहां पे पॉइंट मेंशन किया गया, टोटल 18 कंट्रीज है जो इंडिया के साथ रूपी में ट्रेड करने के लिए रेडी है। 18 कंट्रीज, केवल रशिया नहीं, 18 कंट्रीज है। तो 18 कंट्रीज कौन सी कौन सी है ध्यान दीजिएगा। Botswana, Fiji, Germany, Guyana, Israel, Kenya, Malaysia, Mauritius, Myanmar, New Zealand, Oman, Russia, Seychelles, Singapore, Sri Lanka, Tanzania, Uganda and UK. So these are the 18 countries. अब क्या ये 18 कंट्रीज के नाम याद करें? नहीं, मत करो। 18 कंट्रीज के नाम याद करना is not the, not the practical way, और एग्जामिनर ऐसा भी क्वेश्चन नहीं पूछेगा। पर एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछ सकता है कितने कंट्रीज के साथ हमारा रूपी में ट्रेड करने का एग्रीमेंट है, वॉस्ट्रो अकाउंट कितने कंट्रीज की बैंक इंडिया में क्रिएट कर सकती है, टोटल 18। इसमें यूके भी है, इसमें जर्मनी भी है, इसमें न्यूजीलैंड है, इसमें आ, रशिया तो है, सिंगापुर है, वी हैव जी हाँ, मॉरिशस इसके अंदर है। तो बड़ी बड़ी कंट्रीज भी यहां पे है, जर्मनी, यूके जैसे बड़ी इकोनॉमीज भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। Singapore is also the part of this. तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। ये जो आंसर है, ये आंसर फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा दिया गया पार्लियामेंट में, और जब पार्लियामेंट में आंसर दिया जाता है उसके ऊपर ज्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं, बिल्कुल ट्रस्ट करना चाहिए, नो डाउट अबाउट दैट। तो वॉस्ट्रो अकाउंट ध्यान रखना, जब उनकी बैंक्स हमारी बैंकों में अकाउंट ओपन करेगी। अब देखिए इसका क्या फायदा है, इसका फायदा क्या है? सिंपल फायदा है भैया, ट्रेड रूपी में हो रहा है, हमें डॉलर में ट्रेड करने की जरूरत ही नहीं है। तो ये जो करेंसी एक्सचेंज रेट था उसका टेंशन खत्म, रूपी में ट्रेड हो रहा है, पहला पॉइंट। दूसरा, हम लोग कई बार कहते हैं कि Indian rupee should be the international currency. कहते हैं ना हम लोग कि Indian rupee US dollars, Japanese yen, Chinese yuan या फिर पाउंड स्टर्लिंग या यूरो के तरह इंटरनेशनल करेंसी बननी चाहिए। तो अगर इंडियन रूपी को इंटरनेशनल करेंसी बनाना है या इंडियन रूपी का इंटरनेशनलाइजेशन करना है तो ये बड़ा बेहतरीन तरीका है, बड़ा बेहतरीन वे है। तो वो दिन दूर नहीं जब इंडियन रूपी इंटरनेशनलाइज हो जाएगी। इसका आप यहां पे एग्जाम्पल देख सकते हो, ठीक है। That's it from this news. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ये न्यूज एक्चुअली मैं आपके साथ फाइनेंशियल समाचार में डिस्कस करने वाला हूं, पर एक बार बता देता हूं। Startup seek government help to bring money to India. SVB bank, पता है सिलिकॉन वैली बैंक, हमने डिस्कस किया हुआ है, जो यूएस की बैंक है फेल हो गई। मैंने आपको बताया भी था कि बहुत सारे इंडिया के स्टार्टअप्स हैं जिनका इस बैंक में अकाउंट है, जिसने, जिन्होंने इन बैंक से इन्वेस्टमेंट लिया हुआ है। तो जो स्टार्टअप्स एसवीबी बैंक के साथ जुड़े हुए हैं, उन्होंने गवर्नमेंट को बोला हुआ है कि वी नीड योर हेल्प, हमारा पैसा फंसा हुआ है वो ला दीजिए, हमारा, अ, जो भी उनके साथ डील है उसे सॉल्व करवा दीजिए, बिकॉज एसवीबी बैंक अभी कंप्लीटली बंद हो रही है। तो इस सिचुएशन में ये बात की गई। Will talk about this in detail हमारे फाइनेंशियल समाचार में, बट आपको एक हिंट या आपको एक पता होना, इसलिए मैंने शेयर कर दिया, डिटेल में वहां डिस्कस करेंगे, ठीक है। आगे, indigenous very short range missile system tested twice. Now Chandipur Odisha की बात करेंगे, वहां पे ये टेस्ट किया गया। वेरी शॉर्ट रेंज मिसाइल, ये जो वेरी शॉर्ट रेंज मिसाइल है इसका कॉन्सेप्ट क्या है? ये शॉर्ट रेंज, जो वेरी शॉर्ट रेंज मिसाइल है ना, ये हम कहीं से भी, means even it's a portable, means, uh, एक पर्सन भी उसे कैरी कर सकता है, पोर्टेबल भी है। शॉर्ट रेंज का मतलब है कि मोस्टली अगर कोई प्लेन होगा तो उसको उड़ा सकते हैं या कोई नियर बाय, uh, इसको उड़ा। तो इंडिजीनियसली इसको हमने खुद क्रिएट किया है, डीआरडीओ ने खुद इसको बनाया हुआ है। अब इसका रेंज क्या है, रेंज के ऊपर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो 250 मीटर से लेके 6 किलोमीटर, तो इसका रेंज है 250 मीटर से लेके 6 किलोमीटर तक का इसका रेंज है, जिसे टेस्ट फायर किया गया रिसेंटली। सो याद रखिएगा, uh, this can be used in with planes, this can be used by navy, this can be used by army, anyone can use. Very short range missile कहा गया है, 250 मीटर की रेंज है, तो वेरी शॉर्ट रेंज तो लिखना ही पड़ेगा, नो डाउट अबाउट दैट। तो ये पॉइंट यहां पे ध्यान रखिएगा। बाकी तो इनफ रहेगा, बाकी तो है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आ, यार, आ, ये वाला न्यूज मैं स्किप करता हूं कि सॉरी गलती से ये यहाँ पे आ गया, ये फाइनेंशियल समाचार के नोट्स के लिए था, very sorry but I will move forward, थोड़ा आगे बढ़ता हूं। Uh, yes, Union Minister Road and Transport Highway Nitin Gadkari sir inaugurated and laid the foundation stone of national nine national highway project in Uttar Pradesh. So Gadkari साहब ने ये 9 नेशनल हाईवेज का यहाँ पे इनॉग्रेशन किया, रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है यूपी के अंदर। सो टोटल 3500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट की यहाँ पे बात हो रही है कि you can say 4 laning of 258 kilometres. अब देखिए, आप में से कोई अगर यूपी गवर्नमेंट की एग्जाम्स दे रहा है तो इसको डिटेल में पढ़िए, अगर आप यूपी गवर्नमेंट की एग्जाम्स नहीं दे रहे हो तो इसको डिटेल में नहीं पढ़ा तो भी चलेगा।
ये न्यूज का थोड़ा सा आइडिया देता हूं, नहीं तो बुरा लग सकता है आपको, ध्यान दीजिए। <clears throat> Unified tariff for gas pipeline from the April first. First of April से नया फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है। गैस पाइपलाइन पता होगा आजकल बड़े-बड़े सिटीज में गैस सिलेंडर्स की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली गैस पाइपलाइन के थ्रू सप्लाई होता है। तो जितनी भी गैस पाइपलाइंस है उन सबका टैरिफ, उसके ऊपर जो पैसा लगता है, जो अमाउंट चार्ज किया जाता है, वो सबके लिए सेम रखा जाए। कई जगहों पे क्या होता है कि गैस काफी दूर से आ रहा है, किसी और से ले रहे हैं, तो टैरिफ्स अलग-अलग होते हैं, उन सबको यूनिफाइड किया जाए, सेम किया जाए, उसके अराउंड ये अनाउंसमेंट है। इसके ऊपर मैं बात आ, कि, किसी और सेशन में करने वाला हूं, बट थोड़ा याद रखिएगा फर्स्ट ऑफ अप्रैल से इसे इंप्लीमेंट किया जाएगा। नाउ <clears throat> आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, नेक्स्ट अशोक लेलैंड। अशोक लेलैंड बहुत बड़ा ब्रांड है इंडिया का, के आ, ये गाड़ियां बनाते हैं। अब इन्होंने तमिलनाडु में, इन्होंने तमिलनाडु में एक ऐसा प्लांट बनाया जहां पे केवल महिलाएं काम करेगी, जहां पे केवल महिलाएं काम करेगी। तो Ashok Leyland unveils all women production line in Tamil Nadu plant. All women production, production line means यहां पे केवल महिलाएं काम करेगी, तो जो गाड़ी बनेगी केवल महिलाएं क्रिएट करेगी। It's a very positive news, बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे को ध्यान में रखा जाए तो ये बहुत बड़ा न्यूज है और क्वेश्चन यहां पे डेफिनेटली बनेगा। तो Ashok Leyland very famous brand of India and they announce this. Hinduja group के अंदर ये कंपनी काम करती है और अशोक लेलैंड की अगर बात करें तो <clears throat> 1948 में इस कंपनी को बनाया गया। 1955 में इसका नाम अशोक लेलैंड रखा गया, पर 1948 में ये कंपनी बनाई गई थी। चलो <clears throat> आपको याद होगा इनका ना एक इमेज मैंने टेलीग्राम पे शेयर किया था, आपको याद है कुछ दिनों पहले मैंने इनका इमेज शेयर किया था। ये इंडिया की पहली रेलवे फीमेल ड्राइवर है, पहली बार किसी महिला ने रेलवे को चलाया था, तो वो ये है, इनका नाम है सुरेखा यादव। सुरेखा यादव फ्रॉम महाराष्ट्र, मुंबई से बिलोंग करते हैं। आ, इनका ओरिजिनल नाम सुरेखा भोसले है, after marriage obviously Surekha Yadav. So she was the first female in 1988 जिन्होंने पहली बार ट्रेन चलाई थी। के सो क्वेश्चन 1988 के एंगल में भी आपको पूछ सकते हैं। अब ये वापस न्यूज में क्यों आ गई? वंदे भारत ट्रेन चलाने वाली पहली महिला भी यही बनी है। तो इंडिया में फर्स्ट लेडी जिसने जिन्होंने ट्रेन चलाई यही है, और पहली वंदे भारत ट्रेन चलाने वाली भी यही है। सो सोलापुर टू मुंबई ये जो वंदे भारत ट्रेन है इसको इन्होंने चलाया, टाइम से पहले मुंबई पहुंचा भी दिया, टाइम से पहले पहुंचा दिया। <coughs> काफी तारीफ इनकी हुई है। सुरेखा यादव इनका नाम है, ध्यान रखेगा। बाय the way ये केवल इंडिया की नहीं, एशिया की पहली ये रेलवे पायलट है, लोको पायलट जिसे कहते हैं, पहली रेलवे पायलट पूरे एशिया की। तो क्वेश्चन यहाँ पे डेफिनेटली बनेगा, याद रखना। 1988 की बात करते हैं।
ईयर 2000, uh, मैं ईयर 2002 के आसपास ना एक और, सॉरी 2000, मेरे ख्याल से, uh, 2002 की बात है, एक स्पेशल ट्रेन बनाई गई थी केवल महिलाओं के लिए, कि बस वो, अ, कुछ एक दो चार ही, अ, उसके राउट्स हुए, सो उसको भी इन्होंने ही चलाया था। सो उस एंगल में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Again she is working for the Central Railway की हम बात करेंगे, उनके लिए वर्क करती है। एंड, uh, सोलापुर टू, uh, मुंबई जो ट्रेन था बस इसी को इन्होंने चलाया। That's it, that will be enough. एक और महिला है Shreya Ghodawat, appointed as Indian ambassador of She Change Climate. She Change Climate is from London. ये एक लंदन का, अ, ऑर्गेनाइजेशन है जिसे 2020 में बनाया गया। इसके इंडिया के एम्बेसडर के तौर पे श्रेया घोड़ावत को अपॉइंट किया गया। Now who is Shreya Ghodawat? Uh, Sanjay Ghodawat group, आपने शायद नाम सुना होगा, बहुत बड़ा, बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है, उनके ही ये, अ, फैमिली मेंबर है और जिनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया। She herself is a climate entrepreneur, तो इनको यहाँ पे अपॉइंट किया गया। Very simple, She Change Climate is a very famous group from London, जिनके इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर श्रेया घोड़ावत है। That's it. चलो आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, CBI condoles demise of its ex chief K Vijay Rama Rao. K Vijay Rama Rao, CBI के हेड हुआ करते थे फ्रॉम 1993 टू 1996। इनका देहांत हुआ है। सो ऑब्वियसली एग्जाम के लिए क्वेश्चन बन सकता है कि रिसेंटली किसका देहांत हुआ उनके एंगल में। ये सीबीआई के हेड थे from 1993 to 1996। CBI, Central Bureau of Investigation, new Delhi में हेडक्वार्टर है। सीबीआई के प्रेजेंट हेड कौन है उनका नाम बता दीजिए। प्रेजेंटली सीबीआई को लीड कौन कर रहे हैं उनका नाम जल्दी बता दीजिएगा। अ, <clears throat> जी हाँ, 1963 में सीबीआई को क्रिएट किया गया। सुबोध कुमार जायसवाल सर ये फिलहाल सीबीआई के हेड है एंड के विजय रामा राव सर, इनका भी रिसेंटली देहांत हुआ। चलो, आ, MD CEO of IndusInd Bank. So IndusInd Bank ने सुमन कथपलिया सर को रीअपॉइंट करने की बात की है। इंडसइंड बैंक 1994 में क्रिएट किया गया, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और ये बैंक भी हिंदुजा ग्रुप के अंदर आती है। इस बैंक के एमडी सीईओ की पोजीशन पे रीअपॉइंटमेंट किया गया सुमन कथपलिया सर का। सो मार्च 24 से इनका ये रीअपॉइंटमेंट वाला टेन्योर स्टार्ट होगा। के अगेन ये प्राइवेट सेक्टर बैंक है, कमर्शियल बैंक है, स्केड्यूल कैटेगरी के अंदर आती है। 1994 में इस बैंक को एस्टेब्लिश किया गया। अब जिसको, अ, वापस एक बार सुमन सर लीड करेंगे वो उसके हेड बने रहेंगे। रिसेंटली अलग-अलग बैंकों के जो अपॉइंटमेंट्स हुए उसके बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट मेंशन किया, रिवीजन के लिए आपको हेल्प मिलेगी। यस, एलआईसी के एक्टिंग चेयरपर्सन, एलआईसी के एक्टिंग चेयरपर्सन, जल्दी से नाम कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए कि एलआईसी के एक्टिंग चेयरपर्सन कौन है। फोटो यहां पे नाम बता दीजिए। तीन महीने के लिए for three months he will be the acting chairperson. हमने परसों के लेक्चर के अंदर इस न्यूज के ऊपर बात की थी। अब ध्यान दीजिए, एलआईसी में और चेंजेस हो रहे हैं। एलआईसी में एमडीज अपॉइंट किए गए, नए मैनेजिंग डायरेक्टर। एलआईसी में क्या है कि एलआईसी में एक चेयरपर्सन होते हैं और यहां पे टोटल चार मैनेजिंग डायरेक्टर्स होते हैं। So one chairperson and four managing directors यहां पे नॉर्मली होते हैं, ध्यान रखिएगा। तो अभी यहां पे M Jagannath sir and Tablesh Pandey sir, ये दो नए एमडी अपॉइंट किए गए हैं। सो सर की बात करें तो सर का नाम यहां पे सिद्धार्थ मोहंती। सिद्धार्थ मोहंती सर फिलहाल एलआईसी के मैनेजिंग डायरेक्टर है और साथ में साथ में ये एलआईसी के एक्टिंग चेयरपर्सन भी रहेंगे। तो इनके पास दोनों कारो दोनों पोस्ट है, managing director as well as chairperson, acting chairperson, ठीक है। अब इनके अलावा दो नए एमडी अपॉइंट किए गए हैं, M Jagannath sir and Tablesh Pandey sir. इनके अलावा एक और एमडी है और उनका नाम है मिनी ईपे मैम। आपको पता होगा मिनी मिनी ईपे, हमने इनका नाम डिस्कस किया हुआ है। So Mini Ipe, so again repeat करता हूं, LIC consist of one chairperson and four managing director. फिलहाल चेयरपर्सन की जो पोजीशन है वो खाली है, इसलिए वहां पे एक्टिंग चेयरपर्सन के तौर पे सर काम कर रहे हैं फॉर थ्री मंथ्स। नया अपॉइंटमेंट बाद में हो जाएगा। जो चार मैनेजिंग डायरेक्टर है वो एक मोहंती सर, दूसरे एम जगन्नाथ सर, तबलेश पांडे सर और मिनी ईपे मैम, ये फिलहाल एमडी की पोजीशन पे काम कर रहे हैं। 1956 में एलआईसी को बनाया गया था। That's it. Yes, 2026 World Cup to have record 104 matches with 48 teams. FIFA World Cup जो 2026 में होगा, 2026 का फीफा वर्ल्ड कप कहां पे होगा? तो वो वर्ल्ड कप होगा यहां पे यूएसए, कनाडा एंड मैक्सिको, तीन कंट्रीज में यह वर्ल्ड कप खेला जाएगा। यूएस, कनाडा एंड मैक्सिको। तो यूएस बीच में, कनाडा उसके ऊपर है, मैक्सिको उसके नीचे है। नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज इसको कहते हैं। तो इन नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज में 2026 का फीफा वर्ल्ड कप खेला जाएगा। टोटल 104 मैचेस होगी एंड 48 टीम्स यहां पे रहेगी, ऐसा पॉइंट मेंशन किया गया। कतार का जो वर्ल्ड कप हुआ उसमें 64 मैचेस थी। कतार वर्ल्ड कप में 64 मैचेस थी, यहां पे 104 मैचेस है। काफी बड़ा यहां पे डिफरेंस है, मजा आ जाएगा, नो डाउट अबाउट दैट। जल्दी से मुझे बताइए इनका नाम क्या है? ये फीफा के हेड है, जूरिच में फीफा का हेडक्वार्टर है। इनका नाम बता दीजिए, फीफा के हेड।
इंडिया भी खेलेगा क्या, ये इंडिया पे डिपेंड करता है ना, इंडिया क्वालिफाई होता है कि नहीं। क्वालिफायर्स अभी स्टार्ट नहीं हुए, क्वालिफायर्स को बहुत वक्त है कि अभी से नहीं बता सकते। क्वालिफायर्स होते हैं कौन सी टीम, यहाँ पे तो जो वर्ल्ड कप विनिंग टीम है उसको भी नहीं पता कि वो खेलेगी कि नहीं खेलेगी। ये ये क्रिकेट के तरह नहीं है कि भाई लाइफ टाइम के लिए आप तो खेलोगे, ऐसा सीन नहीं है। फुटबॉल वर्ल्ड कप्स बहुत अलग होते हैं, यहाँ पे हमेशा क्वालिफायर्स होते हैं और उसके बाद तो अर्जेंटीना को भी क्वालिफाई होना पड़ेगा कि इसको खेलने के लिए, याद रखेगा। <clears throat> यस, जियाना इन्फेंटिनो सर की बात करेंगे जो फिलहाल फीफा के हेड है, जिनका फोटो यहाँ पे आपको दिख रहा है। एब्सोल्युटली राइट। जी हाँ, next news, Boxing Federation of India and Mahindra इनका टाई अप हुआ है। So who is the official sponsor of Boxing Federation of India is Mahindra. Mahindra and Mahindra आपको पता होगा, तो इनका टाई अप हुआ है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इस अराउंड आपको पूछा जाएगा। अब इंडिया में ना <clears throat> विमेंस बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप है, उसके भी स्पॉन्सर महिंद्रा ही है, उसके भी स्पॉन्सर महिंद्रा है। और इस चैंपियनशिप के brand ambassador Mary Kom ma'am and Farhan Akhtar sir. Farhan Akhtar he is a actor, ये और मैरी कोम मैम ये ब्रांड एम्बेसडर्स है। तो फिलहाल जो विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप है इंडिया के अंदर, उसके official sponsor is Mahindra and Mahindra and brand ambassadors की पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया गया है, ध्यान रखेगा। तो आज से 15 मार्च से लेके 26 मार्च तक ये विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप बॉक्सिंग की ऑर्गेनाइज की जाएगी, ध्यान रखिएगा। सो 74 कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही है इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर। Boxing Federation of India Ajay Singh sir उसके प्रेसिडेंट है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा uh, हमारी जो महिला की, महिलाओं की टीम है उसको भी ये महिंद्रा एंड महिंद्रा स्पॉन्सर कर रहा है, प्लस वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप को भी ये स्पॉन्सरशिप दे रहा है। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन 1946 में क्रिएट किया गया, ध्यान रखिएगा। एंड लुजियन स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। उमर क्रेमलेव इसके फिलहाल प्रेसिडेंट है। Yes, that's it, that will be enough from this particular news. Yes guys, that's all from my side for the day. Notes के लिए टेलीग्राम चैनल को फॉलो कीजिएगा, यहाँ पे आपको नोट्स और आने वाले लेक्चर्स की इंफॉर्मेशन अवेलेबल रहेगी। और प्लस लॉयल्टी सेल चल रहा है दो दिन के लिए, इस लॉयल्टी सेल के अंदर आप पुष्पक ये कोड यूज करके आपका डिस्काउंट अवेल कर सकते हो, ये भी पॉइंट ध्यान रखिएगा। Yes guys, that's all from my side for the day. We'll see you in the next session. तब तक के लिए bye bye, take care, safe रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिएगा। बाय।